नमस्कार दर्शकों, आप सभी का City Web पर स्वागत है। मैं प्रीति चंद्रा एक बार फिर हाजिर हूँ देश और स्थानीय जनपद saharanpur की कोरोना अपडेट के साथ। लेकिन उससे पहले आप सभी दर्शकों से एक छोटी सी अपील है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए।
देश में एक साथ दो जानलेवा बीमारी लोगों को अपनी चपेट में ले रही है। corona संकट के बीच लोग डेंगू के भी शिकार हो रहे हैं। दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश समेत कई राज्यों में तेजी से डेंगू के मरीज सामने आ रहे हैं। प्रशासन के सामने दोहरी चुनौती खड़ी हो गई है। हालांकि राज्य सरकारें हालात नियंत्रण में होने के दावे कर रहे हैं। corona संक्रमण के मामलों को लेकर सोमवार का दिन राहत देने वाला रहा। एक और जहां corona के दैनिक मामलों में गिरावट दर्ज की गई, वहीं टीकाकरण ने रिकॉर्ड बनाया। देश में करोड़ तेरह लाख लोगों को महाअभियान के तहत corona का टीका लगाया गया। वहीं लंबे समय बाद corona के दैनिक मामलों में कमी आई है। बीते 24 घंटे में corona के इकतीस हजार दो सौ बाईस नए मामले दर्ज किए गए। बयालीस हजार नौ सौ तीन लोगों ने इस बीमारी को मात दी, जबकि 290 संक्रमितों ने दम तोड़ दिया। ये पहले आंकड़ों के मुकाबले काफ़ी कम है। इससे पहले सोमवार को भी चालीस हजार से कम मामले मिले थे। बीते करीब एक हफ्ता तक चालीस हजार से ज़्यादा नए मामले मिलने के बाद इस कमी ने बड़ी राहत दी है। केरल, महाराष्ट्र में भी corona के नए केस कम हो रहे हैं। टीकाकरण की रफ्तार तेज होने से लोगों की बॉडी में हार्ड इम्यूनिटी तैयार हो रही है, जिससे संक्रमण की चपेट में लोग कम आ रहे हैं। आईसीएमआर के मुताबिक 6 सितंबर तक तिरपन करोड़ से ज़्यादा लोग टेस्ट करा चुके हैं, जबकि सोमवार को 15 लाख से ज़्यादा सैंपल की जांच हुई। बीते कुछ दिनों में corona के बढ़ते मामलों की वजह से एक्टिव केसों का आंकड़ा 4 लाख के पार पहुंच गया था। वह एक बार फिर से कम हो गया। एक्टिव केस तीन लाख बानवे हज़ार आठ सौ चौंसठ हो गए। इसके अलावा रिकवरी रेट अब सत्तानवे दशमलव अड़तालीस प्रतिशत हो गया है। बात करेंगे जनपद saharanpur की। ये चौथा दिन है जब saharanpur में एक भी संक्रमण की पुष्टि नहीं हुई है, जिसके बाद अभी भी कुल संक्रमितों की संख्या बत्तीस हज़ार नौ सौ तीन पर बनी और एक्टिव केस यानी कि उपचाराधीन मरीजों की संख्या मात्र एक है।
आज का अपडेट आपको कैसा लगा, अपने विचार हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। हर लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए यूं ही देखते रहिए City Web. तब तक के लिए धन्यवाद।